साथियों नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं और अपनी पढ़ाई को निरंतर आप लोग जारी रख पा रहे हैं। देखिएगा, अक्सर अपन शुरुआत करते हैं इस लाइन से कि रक्त बहा श्रृंगार करूं, खामोश यहां तलवार नहीं, ये धरती है महाराणा की, हार यहां स्वीकार नहीं, कतई स्वीकार नहीं। आइएगा प्रारंभ करते हैं आज के सेशन को। अपना राजस्थान gk का खजाना चल रहा है और राजस्थान gk के खजाना के अंदर अपन लोग चर्चा कर रहे हैं। क्या सर, सेशन नंबर अपना 19 होने वाला है। TOP MCQ अपने चल रहे हैं। कक्षा 6 को अपन ने कंप्लीट कर लिया, कवर कर लिया, कक्षा 7 को अपन ने कवर कर लिया है और कक्षा 8 वाली जो चीजें हैं वो आज से प्रारंभ हो जाएंगी। 8 के बाद में कक्षा 9 के राजस्थान अध्ययन को कवर करेंगे, उसके बाद में 10 को भी कवर करेंगे। तो आइएगा, स्वागत आप सभी का और स्वागत करने के लिए तैयार हमेशा की तरह आपका होस्ट, आपका दोस्त vijendra singh newari. आइएगा, पहला पहला प्रश्न इसमें क्या आता है कक्षा 8 के पहले ही पार्ट से। पहला पहला प्रश्न आ रहा है, बड़ा अच्छा प्रश्न है। राजस्थान में सर्वप्रथम मराठों का प्रवेश ये कब और कहां पे होता है? याद रखिएगा, सबसे पहले मराठों का जो प्रवेश है ये कब और कहां, दोनों चीजों में फर्क आएगा। सबसे पहले मराठों का प्रवेश कहां पे हुआ? सबसे पहले मराठों ने हस्तक्षेप डायरेक्ट रूप से कहां किया और उसके बाद में इन्होंने टैक्स वगैरह लेना यानी चौथ वसूली वगैरह ये कहां से स्टार्ट की। सुनिएगा, नंबर 1 पे बात आ रही है, सबसे पहले मराठों का प्रवेश 1711 में क्या मारवाड़ रियासत से होता है, 1711 में मेवाड़ रियासत से होता है, 1720 में मारवाड़ से, या फिर कोई नहीं। एक बात याद रखिएगा, सीधा सीधा सा प्रश्न ये तो बन जाएगा कि 1711 में मारवाड़ सॉरी मेवाड़ रियासत के अंदर मराठे सबसे पहले प्रवेश करते हैं। सुनना, फिर मैं कह रहा हूं, सबसे पहली बार हस्तक्षेप की बात आती है वो होगा बूंदी में, यानी मराठाओं का राजस्थान की राजनीति में सबसे पहले हस्तक्षेप कहां पे होता है, तो आपका उत्तर आएगा बूंदी में। लेकिन प्रवेश की बात आती तो आप कहेंगे मेवाड़ रियासत में। एक बात और याद रखिएगा, 1720 में, 1720 ईस्वी में पेशवा बाजीराव था और पेशवा बाजीराव ने एक नारा लगाया। पेशवा बाजीराव वो चाहता था कि अटक से लेकर कटक तक, याद रखिएगा अटक से लेके कहां तक, तो आप कहेंगे कटक तक, अटक से लेके कटक तक ये मराठा ध्वजा होनी चाहिए। मराठा ध्वजा ये अटक से लेकर के कटक तक होनी चाहिए और जब अटक से लेके कटक तक होगी तो रास्ते में जो जो आएंगे उनसे तो निपटना पड़ेगा और जब उनसे निपटना पड़ेगा तो भाई साहब उसी रास्ते में राजस्थान भी था और राजस्थान को किस प्रकार से कंट्रोल में लिया जाए ये तमाम से प्रयास हैं ये मराठा लोग करते हैं, चाहे वो डायरेक्ट करें चाहे इनडायरेक्ट करें। तो सबसे पहले प्रवेश कहां करते हैं, आपका उत्तर आएगा सबसे पहले प्रवेश करते हैं मेवाड़ रियासत के अंदर। आगे फिर आप चलेंगे, अब उत्तर भारत को पूरे को कवर करना था, राजस्थान उसका एक अभिन्न हिस्सा था और मराठाओं के नजदीकी क्षेत्र मेवाड़ था, तो यहां सबसे पहले प्रवेश करते हैं।
आगे प्रश्न आ रहा है कि सत्य कथन चुनिएगा। आपको चार कथन दिए हुए इनमें से सही कथन की पहचान करनी। एक बार सेशन को लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के साथ साथ जो देख रहे हैं आप वो साथी एक बार सेशन को शेयर ज़रूर करें ताकि ताकि क्या हो, ताकि सभी तक पहुँचे, अपने निःशुल्क ज्ञान गंगा सभी तक पहुँचे। नमस्कार सभी को और सभी का प्रणाम स्वीकार है। आप एक ही काम करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक क्लास को पहुंचाएँ ताकि अपनी ये जो मुहिम है, अपने जो निःशुल्क ज्ञान गंगा है, इससे हर एक बच्चा लाभान्वित हो सके और अपन दावे के साथ कह सके हर शिक्षक को बनाने में अपने परिवार का योगदान है। चलिएगा आगे फिर बढ़े। प्रश्न आया 1726 ईस्वी में मराठों ने कोटा और बूंदी पर आक्रमण किए, क्या यह बात सही है? सही है। 1727 ईस्वी में डूंगरपुर बांसवाड़ा के शासकों ने खिराज देने से मना कर दिया। खिराज बोले तो एक प्रकार का कर था, और ये 1727 की बात नहीं होके एक बात बता देता हूँ मैं, ये 1728 की बात थी, ये 1727 की नहीं थी। तो कब की थी? तो आपका उत्तर आएगा सर ये 1727 की बात नहीं होकर के ये 1728 की बात थी, यानी दो नंबर गलत है। यहां क्या पूछा? सत्य पूछा, ये दो नंबर गलत है, ये दो नंबर गलत है और ये दो नंबर, यानी यहां एक तीन चार अपने आप ही सही आ गए भाई, नीचे वाला आपको है या नहीं आए। सुनिएगा, अब पहली बात तो ये आ गई। अगली, मराठों ने 1734 ईस्वी में बूंदी के शासक बुद्ध सिंह हाड़ा को पुनः वहाँ का शासक बनाकर राजस्थान की राजनीति में पहला हस्तक्षेप शुरू कर दिया और 1722 ईस्वी में पेशवा बाजीराव हुआ करता था। ये बात सही है। प्रश्न बनेगा कि सबसे पहले मराठों ने सबसे पहले राजनीति में हस्तक्षेप ये कहाँ पे किया? राजस्थान की राजनीति में। आपका उत्तर आएगा बूंदी में। कब किया? तो आप कहेंगे सर 1734 में। अब सुनिएगा, एक बात बता दूँ मैं, यानी बुद्ध सिंह की रानी हुआ करती थी, याद रखिएगा बुद्ध सिंह की रानी, और बुद्ध सिंह की रानी का नाम था क्या? आनंद कुंवरी। एक बात पक्की याद कर लेना, यानी मराठों को राजस्थान में बुलाने का काम, एक बात बताऊँ मैं आपको, मराठे एक भाड़े के सैनिकों की तरह काम करते थे, इनको उस टाइम कोई भी बुला सकता था, ये आते ताबड़तोड़ वार करके जिसको जो दिलवाना है वो दिलवा के आगे चल पड़ते। यानी इनका काम था एक तरीके से उन क्षेत्रों में प्रभाव हासिल करना, और जैसे इनको लगता कि अब ये प्रभाव में आ गए, फिर वहाँ से मन मर्जी जहाँ से जो मांगना होता मांग के लूटते, जो करना होता वो करते। याद रखिएगा बुद्ध सिंह की रानी जिनका नाम था आनंद कुंवरी, और आनंद कुंवरी ने इन्होंने मराठों को आमंत्रित किया। इन्होंने क्या किया?
मराठों को आमंत्रित किया। यानी सबसे पहले इन्होंने ही मराठों को राजस्थान में आमंत्रित किया था। और जब इन्होंने आमंत्रित किया तो आप कहेंगे एक मराठों में था होलकर, होलकर व राणोजी, इन दोनों को आमंत्रित किया जाता है, होलकर को और साथ में याद रखिएगा राणोजी को। और होलकर को ये अपना भाई भी बना लेती है, याद रखिएगा। होलकर राणोजी को क्या किया जाता है? आमंत्रित। और यहीं से राजस्थान की राजनीति में मराठों का जो हस्तक्षेप था ये शुरू हो जाता है। तो इसका राइट आंसर एक, तीन और चार आ जाएगा। चले आगे, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न अगला क्या सुनिएगा, खिराज से आप क्या समझते हैं, खिराज क्या है? तो आप कहेंगे खिराज क्या सैन्य कर है क्या? देखिएगा एक बात बताऊं, सेना पर होने वाले खर्चे के लिए, सेना पर होने वाले होने वाले खर्चे के लिए, सेना पर होने वाले खर्च के लिए, खर्च के लिए एक कर लिया जाता था जिसे कहते थे क्या? खेड़ खर्च। जिसे क्या कहा जाता था? खेड़ खर्च कहा जाता था, या जिसे फौज खर्च कहा जाता था। भाई सेना के ऊपर जो भी खर्च हो रहा है उसके लिए जनता से टैक्स लिया जाता था, उसे कहते थे खेड़ खर्च या फौज खर्च। उसके बाद में पशुओं पर लगने वाला कर, तो पशुओं पर लगने वाला कर तो नहीं है, लेकिन पशुओं की बिक्री पर, यानी जैसे ही आप पशु को बेचेंगे तो भाई साहब महाराजा को भी कर तो देना पड़ेगा, और कर देना पड़ेगा तो बिक्री पर, बिक्री पर, यानी पशुओं की बिक्री पे कर लगता जिसका नाम आता था सिंगोटी। और एक बार एक प्रश्न और आया था कि पानी पर भी कर लगता था, आबियाना शुल्क का संबंध किससे है? यह भी प्रश्न आ सकता आपके, यह आया हुआ प्रश्न है। आबियाना शुल्क तो याद रखिएगा यह पानी पर लगने वाला कर था, पानी पर लगने वाला जो कर था, लगने वाला कर, पानी पे लगने वाला कर कौन सा? तो आपका उत्तर आएगा आबियाना। आबियाना शुल्क लगता था कहां पे? तो आपका उत्तर आएगा सर पानी के ऊपर। कहां लगता? पानी के ऊपर। बहुत बढ़िया, एक बार सेशन को शेयर जरूर कर दें। हाँ जी, अब सुनिएगा आगे बात आई कृषि भूमि पर लगने वाला कर कौन सा था? तो आपका उत्तर आएगा सर खिराज जो था ये कृषि भूमि पर लगने वाला कर ही था। इतनी बातें याद रहेंगी रहेंगी। चार नंबर का प्रश्न आपके सामने आ रहा है कि हुरडा सम्मेलन ये कब आयोजित हुआ था? हुरडा सम्मेलन कब आयोजित हुआ? पहली बात तो आपको ये याद रखना है, हुरडा नामक स्थान ये है कहां पे? तो आप कहेंगे सर हुरडा नामक जो स्थान है ये सर भीलवाड़ा में है। कहां पे आता है हुरडा? तो आपका उत्तर आएगा सर भीलवाड़ा में। ठीक बात। अब हुरडा सम्मेलन हुआ क्यों, यहां पे ये सम्मेलन क्यों हुआ? अगर मैं प्रश्नवाचक लगा दूं तो आप कहेंगे मराठों की शक्ति को रोकने के लिए, मराठों की शक्ति को रोकने के लिए, यानी मराठे धीरे धीरे अपना प्रभाव जमा रहे थे, मराठों की शक्ति को रोकने के लिए भाई राजस्थान में मराठे जो हैं वो ज्यादा नहीं आगे आए, इसके लिए कौन सा सम्मेलन होता है? तो आपका उत्तर आएगा ये होता है हुरडा सम्मेलन। आप कहेंगे होता कब है? सीधा सीधा उत्तर है 17 जुलाई 1734 को होता है। अब एक बात बता दूं मैं, मैंने कहा ये आ गया स्थान जिसका नाम था हुरडा। अब मैं सीधी बात करूं, हुरडा में जयपुर से कौन आया? तो आप कहेंगे सवाई जयसिंह। हुरडा में जयपुर से शासक कौन आते हैं? तो आपका उत्तर बनेगा सर सवाई जयसिंह। ये कहां से आते हैं? आप कह रहे हैं सर जयपुर से आते हैं। जयपुर से सवाई जयसिंह आते हैं। एक बात और याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए दुर्जन साल सिंह ये कहां से आते हैं, दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, दुर्जन साल सिंह की बात आती है तो याद रखिएगा ये आते हैं कोटा से। कोटा से कौन आए? तो आपका उत्तर बनेगा कोटा से आते हैं दुर्जन दुर्जन साल सिंह। सवाई जयसिंह कहां से आते हैं सर? ये आमेर से इस सम्मेलन में आते हैं। एक बात और याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाता है कि अभय सिंह कहां से आए, तो आप कहेंगे अभय सिंह आते हैं जोधपुर से। यानी जोधपुर से इस सम्मेलन में कौन आता है? तो आपका उत्तर बनेगा सर जोधपुर से इस सम्मेलन में अभय सिंह आते हैं। ठीक बात है। इसके बाद आपसे फिर प्रश्न बन सकता है, जब जोधपुर से अभय सिंह आए तो सर आप ये बताइए नागौर से कौन आता है? भाई हुरडा नामक सम्मेलन हुआ तो चारों तरफ से राजा तो आए होंगे, ऐसे अकेला सम्मेलन तो काहे का होगा। अब नागौर से कौन आते हैं? तो आप याद रखिएगा नागौर से आते हैं बख्त सिंह। कौन आते हैं नागौर से? बख्त सिंह, ये आते हैं नागौर से। चलो ठीक बात है। इसके बाद में याद रखिएगा नागौर से जब बख्त सिंह आते हैं तो आपसे यह भी पूछा जा सकता है इधर मेवाड़ से कौन आते हैं? तो याद रखिएगा मेरी बात, मेवाड़ से आते हैं जगत सिंह द्वितीय। और यहां वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये जो जगत सिंह द्वितीय जो मेवाड़ से आते हैं, इन्हें ही इस सम्मेलन की अध्यक्षता करने का मौका मिलता है। यानी जयपुर से कौन आए? आप कहेंगे सवाई जयसिंह। बात आ रही कोटा से कौन आए? आप कह रहे हैं दुर्जन साल सिंह। आपसे पूछ रहे हैं जगत सिंह कहां से आए? मेवाड़ से आए। अभय सिंह कहां से आए? जोधपुर से आए। भक्त सिंह कहां से आए? तो आपका उत्तर यहां बन जाएगा भक्त सिंह आते हैं सर नागौर से। एक बात और बता देता हूं मैं, अगर आपसे पूछे भाई करौली से कौन आते हैं, करौली से कौन आते हैं, तो आप याद रखिएगा कि गोपाल सिंह जो है ये कहां से आते हैं? आपका उत्तर बन जाएगा गोपाल सिंह ये आते हैं करौली से। गोपाल सिंह कहां से आए? तो आपका उत्तर बनेगा करौली से आते हैं। आपसे प्रश्न बन सकता है किशनगढ़ से कौन आते हैं, तो याद रखिएगा राज सिंह ये कहां से आते हैं? आप कहेंगे सर ये आते हैं किशनगढ़ से। तो किशनगढ़ से कौन आए? आप कहेंगे राज सिंह आए।
एक बात और बन सकती है, बीकानेर से कौन आते हैं? मैं यहां लिख देता हूं, बीकानेर से इस सम्मेलन में जोरावर सिंह आते हैं। बीकानेर से इस सम्मेलन में कौन आते हैं? जोरावर सिंह। ये आपकी इसकी एडिशनल इंफॉर्मेशन है। मुद्दा फिर बनेगा कि इसका अध्यक्ष किसे बनाया जाता है। तो भाई साहब पूरा का पूरा काम ही हो रहा है, ये जगत का काम संभालने वाला कौन था? जगत सिंह था। तो याद कर लेना, जगत सिंह मेवाड़ को इस हुरडा सम्मेलन का अध्यक्ष बनाया जाता है। चलो सम्मेलन हुआ, लेकिन सम्मेलन सफल नहीं हो पाता है। आप कहेंगे क्यों? व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएं होती हैं, सारे के सारे मिल गए, सम्मेलन तय हो गया, शर्तें तय होगी, एक अहदनामा तैयार हो गया कि हाँ भाई तेरा दुश्मन मेरा दुश्मन होगा, मतलब एक का दुश्मन सबका दुश्मन, एक का मित्र सबका मित्र होगा। कोई भी निर्णय करेंगे सारे मिलके करेंगे, और अपन रामपुरा के अंदर आके आगे इसके बाद में इसके क्रियान्वयन के लिए इकट्ठे होंगे। लेकिन भाई साहब ये तो कागजों में सम्मेलन होके रह गया। जैसे कई बार आप रणनीतियां नहीं बनाते, कल से तो किताबों को ऐसे कर देंगे, कल से पढ़ाई ऐसे कर देनी है, लेकिन वो रणनीतियां वो केवल और केवल आपकी कागजों में रह जाती हैं, धरातल में नहीं उतरती है। फिर आपको अपने आप के ऊपर गुस्सा आता है कि यार मैंने क्यों तैयारी नहीं की, या मैंने क्यों पढ़ाई नहीं की। गुस्सा आए तो आए भाई, पढ़ना तो पड़ेगा। चले आगे, एक बार सेशन को शेयर कर दो भाई। धरा हिला नदी बहा, धरा हिला गगन गुजा नदी बहा, पवन चला ज्योतिषी जल जला, विजय तेरी विजय तेरी, भुजा भुजा फड़क फड़क रक्त में धड़क धड़क, धनुष उठा प्रहार कर, सबसे पहला वार कर, विजय तेरी विजय तेरी विजय तेरी। हिरण सी सजग सजग, आग सी धधक धधक, सिंह सी दहाड़ कर, शंख सी पुकार कर, विजय तेरी विजय तेरी। ठंडा पानी का छांटा क्यों दो? तो ये टेक्निकल टीम परेशान कर रही है, इस भरी सर्दी के अंदर ठंडे पानी से छींटे मार रही है, क्या करें इनका। हम्म और पानी भी ठंडा ही रखा है। आगे देखिएगा, चले तो इसका राइट आंसर 17 जुलाई 1734 आपका आ जाएगा। मराठों की बढ़ती शक्ति को रोकना था और इसी के लिए आपका पूरा प्रोग्राम है चल रहा था। आगे प्रश्न आता है, हुरडा नामक स्थान ये वर्तमान राजस्थान के कौन से जिले में है? तो सीधी बात अभी बता के ही आ गया, हुरडा सम्मेलन हुआ, हुरडा सम्मेलन 17 जुलाई 1734 को होता है। ये होता कहां पे? तो आपका उत्तर आएगा सर भीलवाड़ा। एक बात याद रख लेना, भीलवाड़ा की मालासेरी डूंगरी में मोदी जी आए, अभी भी ताजा ताजा प्रश्न बनेगा, मालासेरी डूंगरी। और यहां पे, यहां पे भी ताजा ताजा प्रश्न है भाई साहब, मोदी जी आए थे, ये भी याद कर लेना, ये भी भीलवाड़ा में ही। एक बात पक्की याद कर लेना। और सर भीलवाड़ा में, अरे सर भीलवाड़ा को अबरख नगरी भी कहते हैं। भीलवाड़ा को क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा अबरख नगरी भी कहते हैं। भीलवाड़ा को वस्त्र नगरी के नाम से भी जानते हैं। याद रखिएगा भीलवाड़ा जो है ये राजस्थान का मैनचेस्टर भी है। राजस्थान का मैनचेस्टर जो है ये भी कौन कहलाता है सर? भीलवाड़ा। बाकी तो बातें बहुत सारी हैं, लेकिन इतनी बात आप याद रख लीजिएगा। आगे प्रश्न बना, सत्य कथन है, आपको इनमें से सही जो कथन है वो बताना है। फटाफट से एक बताइएगा कौन सा कथन ये बिल्कुल सत्य कथन है। नंबर एक पे आ रहा है सत्य कथन में, हुरडा सम्मेलन मराठों की बढ़ती शक्ति को रोकने के लिए था। बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट, था ही रोकने के लिए। अगला फिर दूसरा क्या आ रहा है सुनिएगा कि हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता ये मेवाड़ के महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने की, ये बात भी बिल्कुल सही है। प्रश्न बना हुरडा सम्मेलन में आमेर के सवाई जयसिंह, ये जोधपुर के अभय सिंह, नागौर के बख्त सिंह और कोटा के महाराव दुर्जन साल सिंह आदि शासकों ने भाग लिया और उपरोक्त सभी। तो ये सारी ही बातें सही हैं, ये सारी बातें सही हैं। चलें आगे चलते हैं। आगे प्रश्न आता है कि हुरडा सम्मेलन में जो अहदनामा तैयार किया गया था, अहदनामे का मतलब एक तरीके से समझौता पत्र, और ये जो समझौता पत्र तैयार हुआ इसमें क्या बातें रखी गई? पहली बात, सभी शासक एक दूसरे के साथ मिलकर रहेंगे, बिल्कुल सही है ये बात थी। एक का शत्रु वह मित्र, दूसरे का शत्रु वह मित्र होगा, ये बात भी सही। कोई भी योजना सभी मिलकर के निश्चित करेंगे, सही बात है। वर्षा ऋतु के बाद उदयपुर में सभी एकत्रित होंगे, ये बात गलत है। यहां उदयपुर की बात नहीं कह के और क्या कही गई कि वर्षा ऋतु के बाद में आप सभी रामपुरा में एकत्रित होंगे। अब आप सोच रहे होंगे ये ऑप्शन क्यों डाला, इसीलिए तो डाला ना कि भाई आप एक टास्क को पूरा करते हैं नहीं करते। भाई इस अपने पूरे प्लान का मतलब ही क्या है, आपको पहले दिन बताया कि ये लेसन तैयार करना, और फिर अगर आप उस लेसन को तैयार कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, क्योंकि किताब बड़ी छोटी सी है। कल परसों एक सेकंड ग्रेड में प्रश्न है तनसुख तनसुख का, आ, किस प्रजामंडल से? अब बच्चे घबरा रहे थे सर कहां से आ गए। अरे पढ़ो सातवीं का राजस्थान अध्ययन, सीधा सीधा लिखा है कोटा प्रजामंडल से संबंधित है, चार ही बंदों के नाम लिखे, नैनूराम शर्मा, अभिन्न हरि, तनसुख। अब जब तनसुख आ ही गया, तनसुख कब आएगा? जब कोट पहनेंगे तभी तो आएगा, तन के ऊपर सुख है, कोटा प्रजामंडल से था, क्या ही बात करनी है। आगे देखिएगा तो यहां पे आ गया रामपुरा, तो यहां पे आप कह सकते हैं सही जो पूछा है ये क्या है, एक दो और तीन, ये इसका राइट आंसर आ जाएगा। चलें आगे चलते हैं। सम्मेलन के बावजूद भी मराठों के विरुद्ध नीति असफल रही, यानी जो काम एक होना चाहिए था वो काम हो नहीं पाया। इसका वजह क्या थी, इसका कारण क्या था? सवाई जयसिंह की उदासीनता, आगे आ रहा सवाई जयसिंह की निर्णयों की अस्पष्टता, आगे आ रहा एकता का अभाव और उपरोक्त सभी बातें सारी सही हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण कारण है वो जयसिंह वाला ही है। तो कारण तो इसमें सारे ही आ जाएंगे, यानी सवाई जयसिंह की उदासीनता इस मामले में देखने को मिली, सवाई जयसिंह के निर्णयों की अस्पष्टता इसमें देखने को मिली और एकता का अभाव रहा, और उसका परिणाम क्या होता आप जानते हैं। राधाबाई के राजस्थान आगमन के बाद पेशवा बाजीराव ने चौथ वसूली कब शुरू की? एक बात याद रखिएगा, यानी राधाबाई का आगमन, आगमन कब होता है? राधाबाई का आगमन यह होता है 1735 में। अब आप कहेंगे सर राधाबाई का आगमन यह 1735 में होता है, मराठा बाजीराव ने राधाबाई को क्यों भेजा? इसीलिए भेजा कि भाई राजस्थान में जाके आओ, स्थितियों को देख के आओ, भांप के आओ कि राजस्थान में क्या स्थिति है। किस नाम पे भेजा? राधाबाई को भेजा तीर्थ यात्रा के नाम पर, यानी कहा कि भाई तीर्थ यात्रा के नाम पर आप राजस्थान में जाओ और पूरी स्थितियों को भांप के आओ। जब राधाबाई यहां पे आई तो देखा ठीक है, मान सम्मान मिला और वापस चलेगी। अगले ही वर्ष भाई साहब मराठा आ गए, कहते हैं ना टेक्निक से काम लेते हैं। अगले वर्ष मराठा आते हैं और 1736 में पहली बार चौथ वसूली शुरू की जाती है। आप कहेंगे सर कहां से? तो याद रखिएगा उदयपुर से। अब जब 1736 आ गई, एक बात और याद कर लेना, 1741, ये सीधा सीधा प्रश्न बन सकता है। 1741 में क्या होता है? तो आप कहेंगे 1741 में धौलपुर समझौता होता है। अब ये धौलपुर समझौता किन किन के बीच हुआ, ये बात मैंने क्लास के अंदर भी डिटेल से बताई है। कक्षा आठ का राजस्थान अध्ययन पूरा का पूरा करवाया हुआ है यूट्यूब के ऊपर, देखने की हिम्मत आपकी चाहिए, एक एक लाइन टू लाइन करवाई हुई है, देखना तो आपको ही पड़ेगा। तो याद रखिएगा 1741 धौलपुर समझौता होता है, 1736 में उदयपुर से चौथ वसूली की जाती है और 1735 में आप बताते हैं राधाबाई का आगमन होता है। किस नाम पर? तो आप कहेंगे तीर्थ यात्रा के नाम पर आगमन होता है। सवाई जयसिंह ने चंद्र कंवर बाई से विवाह यह किया, विवाह किया, यह किसकी पुत्री थी? एक बात याद रखना, सवाई जयसिंह ने, सवाई जयसिंह ने किससे शादी की? चंद्र कंवर बाई से शादी की। आप कहेंगे सर कब की? यह शादी थी 1708 के अंदर हुई थी, 1708 ईस्वी में यह शादी हुई। अब पूछा जा रहा है 1708 में हुई, यह किसकी पुत्री थी? यह उदयपुर के महाराणा अमर सिंह द्वितीय की पुत्री थी। आगे कह रहा है उदयपुर के महाराणा जगत सिंह द्वितीय की पुत्री थी। आगे कह रहा है उदयपुर महाराणा संग्राम सिंह द्वितीय की पुत्री थी। कोई नहीं। एक बात पक्का याद कर लेना। अब आप सोचेंगे सवाई जयसिंह के समकालीन तो कौन होगा? आप सोच रहे होंगे सर जगत सिंह था ना अभी, जिसने अध्यक्षता की थी हुरडा सम्मेलन की। अरे भैया वो अध्यक्षता 1734 में की थी, लेकिन शादी तो कब होगी? 1708 में ही हो गई थी। और शादी होती है तो याद रखिएगा अमर सिंह द्वितीय की पुत्री थी। और शादी, शादी सशर्त होती है, शादी शर्त के साथ होती है। और सशर्त क्या होती है कि इस चंद्र कुंवर बाई का जो पुत्र होगा, याद रखिएगा चंद्र कंवर बाई का पुत्र उत्तराधिकारी होगा। चंद्र कंवर बाई का जो पुत्र है ये क्या होगा? उत्तराधिकारी होगा। यानी आगे संघर्ष के जो बीज हैं वो इन्होंने खुद ही बोए और इसी शर्त को स्वीकार करके और सवाई जयसिंह के साथ में उदयपुर महाराणा अमर सिंह द्वितीय की पुत्री जो चंद्र कंवर थी उसकी शादी हो जाती है। अब जब शादी हुई तो याद रखिएगा सवाई जयसिंह, सवाई जयसिंह और सवाई जयसिंह का एक पुत्र था जिसका नाम आता है, क्या नाम आता है? ईश्वरी सिंह। सवाई जयसिंह का एक पुत्र था जिसका नाम था ईश्वरी सिंह और सवाई जयसिंह का ही पुत्र ईश्वरी सिंह था। एक बात और याद रखिएगा, इनका ये जो छोटा पुत्र था जो चंद्र कुंवरी से हुआ, ये कौन था? तो आप कहेंगे सर माधो सिंह। अब वादा क्या था मुझे बताइएगा। वादा दिया गया भाई चंद्र कुंवरी से जो बेटा होगा ये किसका था? ये सवाई जयसिंह और चंद्र कंवर का पुत्र था माधो सिंह। ये था छोटा बेटा, ये कैसा था? छोटा, और ये था ज्येष्ठ पुत्र, बड़ा बेटा। अब आप जानते हैं राजघरानों का सिस्टम क्या था कि बड़ा जो होता वो राजा बनता, बड़ा होता वो राजा बनता। और वचन क्या दे दिया जयसिंह ने? इसने कहा भैया जो इस चंद्र कुंवरी से पुत्र होगा उसको राज सिंहासन दे दिया जाएगा, उसको उत्तराधिकारी बना दिया जाएगा। तब इन दोनों में लड़ाई होनी निश्चित थी। जैसे ही याद करना 1743 में जयसिंह की मृत्यु होती है। 1743 ईस्वी में किसकी मृत्यु हो जाती है? आपका उत्तर बनेगा 1743 में जयसिंह की मृत्यु। और जैसे ही जयसिंह की मृत्यु हुई अब छिड़ता है उत्तराधिकार संघर्ष। अब कौन सा संघर्ष छिड़ा? उत्तराधिकार संघर्ष। आप कहेंगे क्यों भाई साहब छिड़ना ही था, क्यों छिड़ना था? क्योंकि चंद्र कुंवरी जो है ये माधो सिंह को राजा बनाना चाह रही थी और इनका बड़ा बेटा कौन था? ईश्वरी सिंह था। और ईश्वरी सिंह और दोनों के बीच में लड़ाई चल पड़ी। तब एक कहावत भी चली, माधो मांगे आदो ईसर देवे ने पाव, माधो मांगे आदो ईश्वर देवे ने पाव। ये बात चली उस टाइम के अंदर काफी प्रचलन में आई। भाई माधो सिंह तो आधो मांग रहा है, माधो सिंह आधा मांग रहा था, आधा कहे तो पूरा राजा ही बनना चाह रहा था, लेकिन ईश्वर कह रहा था मैं तो पाव ही नहीं दूं। माधो मांगे आधो ईश्वर देवन है पाव। आगे कहानी है पत्थी पूरी कर दो, ध्यान देना। माधो सिंह और माधो सिंह के बाद में कौन? ईश्वरी सिंह। दोनों के मध्य क्या होता है? तो आप कहेंगे उत्तराधिकार संघर्ष होता है। और इस उत्तराधिकार संघर्ष में बात करें कि माधो सिंह जो है, इस माधो सिंह का मामा था। कौन था माधो सिंह का मामा? आप कहेंगे चंद्र कंवर का भाई। कौन था? जगत सिंह। कौन था? ये वाला ही जगत सिंह जो बाद में अध्यक्षता करता है। ये जो जगत सिंह था ये किसकी पक्ष लेता है? माधो सिंह की पक्ष लेता है। मराठाओं को किसके पक्ष में करता है? माधो सिंह के पक्ष में करता है। और इधर से आपका ईश्वर सिंह, और दोनों के मध्य आगे चल करके फिर युद्ध भी होते हैं। और युद्ध में एक युद्ध होता है राजमहल का युद्ध, अगले ही वर्ष फिर होता है बगरू का युद्ध। दोनों युद्ध बड़े महत्वपूर्ण है, याद रख लीजिएगा। राजमहल का युद्ध कब होता है? तो आप कहेंगे सत्रह में। बगरू का युद्ध कब होता है? सत्रह में।
राजमहल का युद्ध जैसे ही टोंक वाला होता है वैसे ही ईश्वरी सिंह जीत जाते हैं और जीतने के बाद में क्या करते हैं, सरगा सूली का निर्माण करवाते हैं, ईसर लाट जिसे कहा जाता है, और उसी ईसर लाट से कूद करके ईश्वर सिंह अपनी इहलीला को समाप्त कर लेते हैं। कई किताबों में लिखा है कि पारा पी करके मरते हैं, कैसे भी मरे, मर गए। मूल कारण मरने का था मराठाओं से परेशान। क्या था? मराठों से परेशान। तो याद रखिएगा मुख्य बात। इसके बाद में जैसे ही आपको बात चली, चलो ठीक है, चलें आगे चलते हैं। तो यहां पे याद रहेगा सीधा, उदयपुर महाराणा अमर सिंह द्वितीय की पुत्री थी चंद्र कंवर। और इस उत्तराधिकार संघर्ष में अगर बात आती है भाई मराठा किसके साथ है, मराठों का साथ किसे मिलता है इस उत्तराधिकार में, तो आप सीधी सीधी बात कहेंगे मराठों का साथ। मराठों में कौन कौन थे, तो याद रखिएगा मराठा सरदार, मराठा सरदार मल्हार राव होलकर, मल्हार राव होलकर ये किसके साथ में थे, तो याद रखिएगा माधो सिंह के साथ में थे। ये किसके साथ में थे, तो आपका उत्तर आएगा ये माधो सिंह के साथ में थे। इनकी मृत्यु के बाद में उत्तराधिकार संघर्ष चले पड़ता है। आगे देखिएगा फिर प्रश्न बनेगा, जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष के दौरान राजमहल का युद्ध होता है, तो याद कर लेना राजमहल का जो युद्ध है ये कब होता है, सीधा सीधा प्रश्न बनेगा। राजमहल का युद्ध ये ईश्वरी सिंह और माधो सिंह के बीच में होता है। किस किस के बीच में होता है, तो आप कह रहे हैं ये जो युद्ध होता है ये ईश्वरी सिंह और ईश्वरी सिंह के साथ में याद रखिएगा माधो सिंह, इनके बीच में होता है। और इस युद्ध में विजेता कौन होता है, ईश्वरी सिंह। और इसी विजय के उपलक्ष्य में याद रख लेना, महत्वपूर्ण बात है, विजय के उपलक्ष्य में क्या करते हैं, विजय के उपलक्ष्य में ईसर लाट का निर्माण करवाते हैं। कौन सी लाट का? ईसर लाट का निर्माण करवाते हैं। ईसर लाट का निर्माण करवाया। इसी ईसर लाट को क्या कहते हैं, तो आपका उत्तर आएगा सरगा सूली के नाम से भी जाना जाता है। इसी ईसर लाट को सरगा सूली कहते हैं। एक बात और याद कर लेना, यानी विजय के उपलक्ष्य में ईसर लाट का निर्माण करवाया और इसी ईसर लाट को क्या कहा गया, सरगासूली, और इसी से कूदकर बाद में ये आत्महत्या कर लेते हैं। राजस्थान के इतिहास में ये एक बड़ा मौका, आप यूं कहिएगा एक महत्वपूर्ण पल माना जा सकता है, जब किसी शासक ने क्या किया, तो आप कहेंगे आत्महत्या की। आत्महत्या की किससे दुखी होकर के की, तो आप कहेंगे मराठों के आक्रमण से। लगातार मराठे आक्रमण कर रहे थे, मराठों के आक्रमण से परेशान होकर के और फिर ईश्वरी सिंह की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। 48 में कौन सा युद्ध होता है, ये टोंक केंद्र हुआ था, याद रखिएगा, ये मार्च केंद्र हुआ था। कब हुआ? मार्च में 1748 में, याद रखिएगा। सेम वही बात दोनों भाइयों के बीच में, फिर बगरू का युद्ध होता है। इसके बाद में पंद्रह सत्रह सौ पचास में याद रखिएगा मराठों का आक्रमण होता है और अंततः आपको पता है कि सत्रह सौ इक्यावन में ईश्वर सिंह जो है ये आपके खत्म हो जाते हैं और फिर जयपुर की सत्ता किसके हाथ में आ जाती है, माधो सिंह के हाथ में आ जाती है।
हर गोविंद नाटाणी किसका सेनापति था? अरे इसकी तो कुटिलता थी सारी। हर गोविंद नाटाणी ये किसका सेनापति था? तो आप कहेंगे ईश्वर सिंह का। अब आप कहेंगे ऐसा प्रश्न अगर आ जाए तो आप तो अचंभित रह जाए, क्योंकि नहीं पढ़ते अपन ध्यान ही नहीं देते। अपने तो ध्यान में रहते हैं पृथ्वीराज चौहान के सेनापति कौन थे, अपने तो ध्यान में रहते हैं माधो सिंह, माधो सिंह का तो कोई था ही नहीं मुख्य, ईश्वरी सिंह, हरगोविंद नाटाणी। सेनापति कई सारे हैं जो अपने राजस्थान में रहे, जैसे दो दो के जोड़े में अगर मैं बताऊं तो जेता कुंपा ये किसके सेनापति रहे हैं? अगर बाई चांस आपसे पूछ ले जेता कुंपा ये किसके सेनापति रहे हैं, तो आपका उत्तर आएगा मालदेव के। जेता कुंपा की जोड़ी किसकी? मालदेव की। अगर बात आती है रणमल रतिपाल की जोड़ी, रणमल रतिपाल ये किसके सेनापति रहे हैं? तो याद रखिएगा ये हमीर चौहान के सेनापति रहे। हमीर चौहान कहां वाला सर? रणथंभौर वाला। अगर आपसे पूछा जाता है आल्हा उदल की जोड़ी, आल्हा उदल की जोड़ी, तो याद रखिएगा ये महोबा का शासक था परमार्दी देव, इसके सेनापति रहे हैं कौन? आल्हा उदल। ये दो दो की जोड़ियां रही हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे हैं, लेकिन इतने आप पृथ्वीराज चौहान के टाइम में तो आप जानते हैं जयानक वगैरह कई थे। अगला प्रश्न, जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष किसके मध्य होता है? अब ईश्वरी सिंह और माधो सिंह, ये तो जयपुर वाला उत्तराधिकार संघर्ष है, ये तो सीधी सीधी सी बात है। कहां का उत्तराधिकार संघर्ष है? ये तो जयपुर का उत्तराधिकार संघर्ष है। इसके बाद में अगला आता है राम सिंह और बख्त सिंह, बिल्कुल सही बात है, यानी जोधपुर का जो उत्तराधिकार संघर्ष है ये राम सिंह और बख्त सिंह के बीच में होता है और फिर राम सिंह को आधा राज्य देना पड़ता है। अगला प्रश्न है, 1761 ईस्वी में राज सिंह द्वितीय के बाद मेवाड़ राज सिंहासन पर कौन बैठता है? यहां भी उत्तराधिकार युद्ध होता है, यहां भी इन दोनों के मध्य उत्तराधिकार युद्ध होता है, रतन सिंह और हरि सिंह के बीच में। लेकिन सीधा प्रश्न पूछे राज सिंह द्वितीय के बाद में मेवाड़ की गद्दी पे कौन बैठता है, तो आपका उत्तर आएगा हरि सिंह, इनके बाद में मेवाड़ की गद्दी पे बैठते हैं। और फिर सेकंड लास्ट प्रश्न अपना आ रहा है, राजस्थान के राज्यों में सर्वप्रथम अंग्रेजों के साथ संधि किसने स्वीकार की? अभी फटाफट कमेंट करके आप बताइएगा, बहुत शानदार। तो इसका राइट आंसर आप बता दीजिएगा फटाक से कि राजस्थान के राज्यों में प्रश्न क्या बन रहा है कि राजस्थान के राज्यों में सर्वप्रथम अंग्रेजों के साथ संधि स्वीकार कौन करता है? आप कहेंगे सर अलवर ने की होगी। अरे बाबू अलवर ने तो 14 नवंबर को की थी। अलवर ने कब की? तो आपका उत्तर बनेगा 14 नवंबर 1803 को की। अब 14 नवंबर 1803 अलवर, अलवर का शासक कौन था? याद रखिएगा बख्तावर सिंह था। कौन था? बख्तावर सिंह। इसके बाद में फिर प्रश्न बनेगा कि भरतपुर ने कब की? भरतपुर नवंबर से पहले ही कर लेता है, बोले तो 29 सितंबर 1803 को, 29 सितंबर 1803। और यहां के शासक कौन थे? रणजीत सिंह थे। ये जो संधि हो रही थी ये लॉर्ड वेलेजली की जो सहायक संधि थी वो हो रही थी। जबकि बात आती है करौली की, याद कर लेना करौली से एक प्रश्न है कि आश्रित पार्थक्य, आश्रित पार्थक्य की संधि आर्थिक आर्थिक पार्थक्य के तहत के तहत प्रथम संधि ये कौन सी रियासत करती है? तो आपका उत्तर बनेगा ये करौली रियासत करती है। याद रखिएगा ये होता कब है? तो आपका उत्तर बनेगा ये नवंबर नवंबर 1817 की बातें हैं। ये कब की बातें हैं? तो आपका उत्तर आएगा नवंबर 1817 की बातें हैं। शासक यहां का कौन था? हरबख्श पाल सिंह। शासक कौन थे? तो याद रखिएगा हरबख्श पाल सिंह। झालावाड़ की बात आती है तो आप सीधा याद रखिएगा 1838 में नवीन रियासत, यानी अपने राजस्थान में आपसे यह पूछा जाता है कि नवीन रियासत कौन सी थी, तो आप कहेंगे 1838 में झालावाड़ की स्थापना कर दी जाती है। ये वाली कौन सी है? तो आप कहेंगे आश्रित पार्थक्य की है, जो किसकी थी? यहां पे अंग्रेज गवर्नर कौन था? तो आप कहेंगे हेस्टिंग्स था। यहां पे कौन था अंग्रेज गवर्नर? हेस्टिंग्स था। जबकि यहां बात आती है तो याद रखिएगा लॉर्ड वेलेजली था। यहां पे वेलेजली था और वेलेजली की सहायक संधि जो होती है उसमें सबसे पहले आप कहेंगे बख्तावर सिंह नहीं, रणजीत सिंह भरतपुर, उसके बाद में 1803 के अंदर अलवर। करौली की बात आती है तो याद रखिएगा कि नवंबर 1817 में यह आश्रित पार्थक्य के तहत प्रथम रियासत थी जिसने संधि की। और 1818 तक आते आते अठारह तो अठारह तक आते आते लगभग सभी रियासतों ने स्वीकार कर ली। और सबसे अंत में, सबसे अंत में यानी सिरोही की बात आती है तो याद रखिएगा अंत में सिरोही का सारा काम ही अंत में होता है। एकीकरण में भी सबसे लास्ट में सिरोही मिला था, और जब सहायक संधियों की बात आती है तब भी सबसे अंत में थे। सिरोही के शासक कौन थे? तो आपका उत्तर आएगा इस टाइम शिव सिंह यहां के शासक हुआ करते थे। 1823 की बातें हैं, 11 सितंबर 1823 को ये अंग्रेजों के साथ संधि पर हस्ताक्षर हो जाते हैं। लगभग रियासतों ने 1818 तक सारे काम कर लिए और सबसे अंत में कौन? सिरोही। अगर आश्रित पार्थक्य की बात कर रहे हैं अपन, सबसे पहले कौन सी रियासत थी? करौली। करौली के बाद में फिर जोधपुर वगैरह सारी हो जाती हैं, बांसवाड़ा जस्ट पहले इससे होती है। यानी करौली अगर ऑप्शन में नहीं हो, अंतिम पूछे तो बांसवाड़ा भी आप कर सकते हैं। कब? जब सॉरी करौली का नाम है सिरोही, जब ऑप्शन में नहीं हो तो आप बांसवाड़ा भी कर सकते हैं। पहली रियासत इन 1817-18 के दौर में करौली थी, उनसे भी पहले अगर आपसे पूछे तो भरतपुर थी। ये था आज का छोटा सा सेशन अपना, कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। बाकी मिलते हैं आगे वाली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, all the best. Comment जरूर करना, सेशन को शेयर जरूर करना, सब तक पहुंचाना ये आपकी जिम्मेदारी है। मैं अपना कर्तव्य निभा रहा हूं, आप भी अपना कर्तव्य निभाइएगा। और जल्दी से एक अपने फैमिली को 100 केक ही कर दीजिएगा ताकि सेलिब्रेशन करें। केक कटेगा भी, केक बटेगा भी, कब? जब आप पूरा इसको करें, तो सभी तक पहुंचाएं। Okay, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।